हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं कोल्हापुरी चिकन, जो कि एक स्पाइसी डिश है और यमी भी। तो सबसे पहले पैन में हम दो टेबलस्पून जितना जीरा और वाइट तिल लेंगे। उसके बाद उसमें ऐड करेंगे खड़े मसाले। खड़े मसालों में मैंने लौंग, दालचीनी, ब्लैक पेपर्स, रेड चिलीज़ और तेज़पत्ता यूज़ किया है। इससे ज़्यादा और मसाले भी आप ऐड कर सकते हो, मेरे पास अभी यही अवेलेबल था। इसको हम अच्छी तरह भून लेंगे। जब इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तो हम इसको जार में ट्रांसफ़र करेंगे। उसमें डालेंगे और नारियल, आप सूखा नारियल भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ नारियल मैंने इसमें यूज़ किया है। इसकी पेस्ट बना लेंगे थोड़ा पानी डाल के। उसके बाद पैन में थोड़ा सा तेल गरम करके उसमें डालेंगे अदरक और लहसुन कटा हुआ। उसको हल्के से भून लेना है। उसमें ऐड करेंगे हम एक प्याज कटा हुआ, आप बारीक भी काट सकते हैं, बट हमें इसको पेस्ट ही बनाना है, तो एक प्याज हमें इसमें डालना है और इसको भी कलर चेंज होने तक, थोड़ा ब्राउन होने तक हमें इसको भून लेना है। जब ये भून के हो जाएगा, इसको ठंडा करना है और उसके बाद जार में ट्रांसफ़र करना है और इसको बहुत सारे हरे धनिए के साथ पेस्ट बना लेना है, हल्का सा पानी ऐड करके। उसके बाद एक बर्तन में तेल डाल के हमें एक प्याज बारीक कटा हुआ डालना है, उसमें उसको भून लेना है ब्राउन होने तक। जब प्याज ब्राउन हो जाए उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक और हल्दी। इसको हमें मिक्स कर लेना है और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चिकन। मैंने हाफ़ के जी चिकन यूज़ किया है इसमें। चिकन इसमें ऐड करके उसको मिक्स कर लेंगे और फिर हमें इसमें ऐड करना है गरम पानी। तो मैंने दो ग्लास जितना गर्म पानी डाला है इसमें। आप जितना रस्सा चाहते हो उस हिसाब से आप पानी ऐड कर सकते हो, बट हाफ़ के जी के हिसाब से दो glass hot water is enough. इसके बाद इसको पकने के लिए हम ढक के रख देंगे ट्वेंटी थर्टी मिनट्स के लिए। थर्टी मिनट्स बाद ये चिकन पक चुका है। अब हम इसमें पीस, इसके चिकन के पीसेस साइड कर लेंगे। दूसरे साइड हमें रस्सा बनाने के लिए थोड़ा सा तेल डाल के उसमें एक प्याज डालना है बारीक कटा हुआ। उसको अच्छी तरह भून लेना है। जब ये भून के हो जाए, हल्का ब्राउन हो जाए, तो इसमें हम ऐड करेंगे नारियल वाला पेस्ट। वो नारियल वाला पेस्ट दो तीन चम्मच हमें ऐड करना है। जितना भी आप रस्सा थिक या पतला चाहते हो उस हिसाब से आपको ये ऐड करना है। मैंने दो तीन चम्मच पेस्ट यूज़ किया है इसमें। इसको हम भून लेंगे। जब ये थोड़ा भून जाएगा तो उसमें हम अदरक, लहसुन, प्याज और धनिए का जो पेस्ट था वो पेस्ट ऐड करेंगे। वो भी दो तीन चम्मच जितना पेस्ट ऐड करके उसको भी हम अच्छी तरह भून लेंगे।
जब दोनों मसाले अच्छी तरह भून जाएंगे तो हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। अब ये पक चुका है। अब इसमें हम डालेंगे हल्दी और मैंने थोड़ा सा हींग डाला है और आप यहाँ पे रेड चिली पाउडर यूज़ कर सकते हो, बट कोल्हापुरी चिकन में कोल्हापुर में जो चटनी बनती है वो चटनी डलती है, तो ये वो चटनी है कोल्हापुरी चटनी, वो चटनी मैंने उसमें डाली है। वो आप जितना तीखा खाना चाहते हो उस हिसाब से आप दो तीन चम्मच जितना भी डाल सकते हो। उसके बाद जो चिकन बॉईल करा हुआ पानी था, ये पानी हम इसमें ऐड करेंगे। नमक मैंने नहीं डाला है क्योंकि चिकन बॉईल करते हुए हमने उसमें नमक डाला था, तो आप टेस्ट करके नमक उसके हिसाब से डाल सकते हो। दूसरी साइड कढ़ाई में हम वापस थोड़ा सा तेल डाल के एक प्याज डालेंगे बारीक कटा हुआ। प्याज को भून लेना है। सेम मसाले हम ऐड करेंगे, अदरक लहसुन और धनिया की पेस्ट। ये पक जाए थोड़ी सी, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मसाला, जो हमने नारियल की पेस्ट और खड़े मसाले का जो पेस्ट बनाया था वो मसाला ऐड करेंगे। इसको भी अच्छी तरह भून लेना है। जब ये मसाला तेल छोड़ने लग जाए तो हमें इसमें मसाले ऐड करने हैं। और हल्दी और जो चटनी मैंने बोली कोल्हापुरी चटनी, वो सारे मसाले मैं ऐड कर रही हूँ। ये मसाले डाल के हमें अच्छी तरह भून लेना है। ये वापस जब तक तेल नहीं छोड़ता तब तक हमें इसमें भूनना है। जब ये अच्छी तरह भून जाएगा तो फिर हमें इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है, जितनी पतली आप ग्रेवी चाहते हो, बट ये ऑलमोस्ट सूखा ही होता है, ज़्यादा ग्रेवी नहीं होती इसमें। जब एक बार इसमें बॉईल आ जाए तो जो बॉइल्ड चिकन है वो हमें इसमें डालना है और मिक्स करना है। और उसके बाद थोड़ा नमक डाल के हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे ताकि चिकन के ऊपर वो मसाला पूरा कोट हो जाए। ज़्यादा नहीं हिलाना है क्योंकि फिर जो हड्डी से जो मांस होता है वो सारा अलग हो जाएगा और उसमें मज़ा नहीं आएगा। लास्ट में गार्निश करेंगे हरे धनिए के साथ, रस्सा में भी और सुक्का जो चिकन है उसमें भी हम ऐड करेंगे हरा धनिया। यहाँ मैं बना रही हूँ जीरा राइस। थोड़ा सा तेल लिया है, उसमें जीरा डाला है और डेढ़ ग्लास जितना गर्म पानी डाल रही हूँ और एक कटोरी जितने चावल मैंने डाले हैं। ये बासमती चावल है। जितना हम चावल लेते हैं उससे आधा कप ही ज़्यादा पानी लेना है हमने और इसको दो ही विसल करनी है, नहीं तो ये ज़्यादा चिपचिपा हो जाएगा। उसके बाद यहाँ यूके में अगर फुलके बनाने हैं आपको तो इंडक्शन पे इस तरह फुलके बनाने पड़ते हैं। तो यहाँ हमारे फुलके भी रेडी है और अब हम करेंगे प्लेटिंग।
तो सबसे पहले जो हमने बनाया चिकन, जो सूखा चिकन था जिसको सुक्का बोलते हैं, उसके बाद रस्सा जो हमने लिक्विड वाला जो करी टाइप बनाया वो, उसके साथ प्याज, जीरा राइस और फुलके। उसके साथ आप रोटी या चपाती भी खा सकते हो। तो कमेंट करके बताना कैसी लगी आपको रेसिपी।